Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये एनाटॉमी physiology का बारहवां प्रैक्टिस सेट है। यूथ कंपटीशन से ये प्रैक्टिस है, ये कंकाल तंत्र से रिलेटेड इसमें बीस क्वेश्चंस हैं। दोस्तों, जितने भी मैं क्वेश्चंस करा रही हूँ सब वेरी इंपॉर्टेंट हैं। आप डेली बेसिस पे ज़रूर विजिट कीजिए, चाहे M P TET वर्ग टू थ्री का तैयारी कर रहे हों, Bihar BPSC TRE four and UPTGTPGT UPLT grade या अदर स्टेट की किसी भी कंपटीशन एग्जाम की। जैसे कि अभी वर्तमान में कोई वैकेंसी आ नहीं रही है, कोई नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो व्यूज बहुत ही कम आ रहे हैं, फिर भी मुझे मोटिवेशन उतना नहीं मिल रहा है, फिर भी मैं बना रही हूँ आप लोगों के चलते कि आप लोग डेली बेसिस पे कुछ कुछ प्रैक्टिस करते रहिए और पूरा वीडियो देखिएगा, एक क्वेश्चन देख करके स्किप मत कीजिएगा क्योंकि भागने से काम नहीं बनता है। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है कि सही मिलान करें। तो इस समय इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो आपको देखिए जो आपको आ रहा है सबसे पहले उसको मिलाया कीजिए, तो आपका राइट आंसर हमेशा आ जाएगा। ठीक है, पहले इस प्रकार से अपने जो रफ रफ साइड दिया रहता है तो उस पर करिए। सबसे पहले आपको क्या आ रहा है, आपको आ रहा है कि स्टर्नम कहाँ की हड्डी है, कान की है। ठीक है, डी का थ्री हो जाएगा, डी का क्या हो जाएगा, थ्री। ए आपका निकल के आ गया। आपको एक चीज़ और आया है कि जो है आपका स्टर्नम, सॉरी दोस्तों, sorry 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 very sorry, sternum तो वक्ष की हड्डी है। ठीक है, तो आपको पता है कि स्टर्नम कहाँ की हड्डी है, वक्ष की, जहाँ से दोनों तरफ बारह बारह पसलियाँ जुड़ी रहती हैं, तो वक्ष यानी चेस्ट की है। ठीक है, तो डी का हो जाएगा आपका फोर ही। ठीक है, और इसके फायर्ड आपको पता है कि इसके फायर्ड आपको उतना पता नहीं होगा, फिर भी मैलियस, इनिकस और स्टेपस ये आपको पता है कि कान की हड्डियां हैं। तो मैलियस किसकी हड्डियां हैं, तो कान की, तो ए का थ्री हो जाएगा। ए का क्या हो जाएगा, थ्री। ए दोनों आपका आ गया। तो अब आप देखेंगे कि ए का थ्री और डी का फोर किस में दिख रहा है, तो आपका आ गया निकल करके ऑप्शन नंबर सी। इस तरीके से इस प्रकार के क्वेश्चंस को आप मिलाया कीजिए। अब आपको देख के अंदाज लग जाएगा कि कौन किसका है। तो आपको पता है, जैसे कि सबको पता ही होगा कि चारों ऑप्शन, तो मैक्सिला जो है ऊपरी जबड़े की हड्डी है, तो बी का टू हो गया, जैसे कि बी का टू हो गया। और निचले जबड़े की हड्डी कौन सा है, मैंडिबल है, जो शरीर की सबसे मजबूत हड्डी है। इसकी फायर क्या है, एक कलाई की यानी कि जो आपका रिस्ट की हड्डी है, तो सी का वन हो गया था, थ्री टू वन फोर आपका ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हुआ।
क्वेश्चन नंबर टू है, निम्न में से कौन सी कलाई की अस्थियां हैं? Which of the following is the bone of wrist. तो यहाँ पे आप एक एक चीज़ देखते रहिए कि स्टेपस जो है आप क्या है, कान की है, स्टेपिज कान की है, तो ये आपका खत्म हो गया। तो जिसमें जिसमें डी डी ऑप्शन है उसको आप पहले क्रॉस कर दीजिए, ठीक है। अब बचा क्या, बी और डी। तो यहाँ पे आपको देखना है इनकस भी आपका कान की हड्डी है, ए भी आपका खत्म हो गया, तो जिसमें ए दिख रहा है उसको भी काट दीजिए। बचा क्या आपका, डी, बचा क्या आपका, डी। इस प्रकार से क्वेश्चंस को निकाला जाता है, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंस में क्वेश्चंस को नहीं लगाया जाता है। इस प्रकार के आप काट दिए तो बचा क्या आपका, डी, ठीक है। हमको तो पता है कि कौन कलाई की हड्डियां हैं, बट न आए तो इस प्रकार से आप करेंगे तो जो बचेगा वही आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ल्यूनेट और कैपिटेट, ये दोनों कलाई की यानी रिस्ट की हड्डियाँ हैं, ल्यूनेट और कैपिटेट, कैपिटेट, ठीक है। कलाई यानी रिस्ट की हड्डियां हैं। कलाई के और हड्डियों में जैसे दोस्तों कलाई यानी कार्पस हड्डियां आठ आठ होती हैं दोनों हाथों में, यानी कुल सोलह होती हैं। तो आठ आठ हड्डियां होती हैं कलाई में, आठ हड्डियां होती हैं कार्पस बोन। ऊपरी पंक्ति में बाहर से भीतर की ओर जाती हैं, तो ऊपरी पंक्ति में चार और नीचे प-, निम्न पंक्ति में चार, कुल आठ बोन होती हैं। ऊपरी पंक्ति के चार बोन होता है स्केफाइड, ल्यूनेट, टाइक्वेट्रल और विसीफॉर्म। और निम्न पंक्ति के चार बोन होते हैं trapezium, trapezoid and capitate and hamate, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, सभी साइनोवियल संधियां हैं, ऑल साइनोवियल ज्वाइंट्स आर। तो दोस्तों साइनोवियल जो होता है द्रव कहाँ पे होता है, ज्वाइंट्स के बीच, दो हड्डियों के जोड़ों के बीच तरल पदार्थ होता है जो हड्डियों को मजबूती देता है और उसको जो है जिस पर दोनों हड्डियों पर आपस में रगड़ न खाएं, इससे बचने के लिए यह द्रव पर ही फिसल कर संधि में गति बनाए रखती है। तो ये सचल संधियां हैं, ठीक है, यह सचल संधियां है यानी कि मूवेबल ज्वाइंट है, जिसके अंतर्गत सचल संधियां जो है दो, दो या दो से अधिक हड्डियों के सचल संधियां जो है, सचल संधियों को हम चल संधियों को freely movable joint, synovial joint and diarthrosis joint आदि नामों से जानते हैं, जो गति करने में सहायक है, जो तीनों तलों में गति होती है, किसी भी तल में गति। और तीन प्रकार के संधि हैं, अचल संधि, अर्धचल संधि और चल संधि, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था डी ए एस यानी कि आपका चल संधि, अर्धचल संधि और अचल संधि। डी से डायर्थ्रोसिस चल संधि को बोलते हैं और ए से एम्फियार्थ्रोसिस अर्धचल संधि को, एस से साइनोथ्रोसिस अचल संधि को। और किस किस नामों से जाना जाता है? अचल संधि को हम कील संधि, तंतु संधि, fix joint, fibres joint, synarthrosis joint and immovable joint आदि नामों से जानते हैं। जबकि अर्धचल संधि को strictly movable joint, cartilaginous joint, amphiarthrosis joint आदि नामों से जानते हैं। और चल संधि को freely movable joint, synovial joint and diarthrosis joint आदि नामों से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, कपाल अस्थियां उदाहरण हैं। तो दोस्तों कपाल अस्थियां जैसे कि आकार और आकृति के आधार पर कंकाल तंत्र स्केलेटल को पांच भागों में डिवाइड किया गया है, long bone, short bone, flat bone and irregular bone, sesamoid bone. तो ये कपाल अस्थियां होती हैं ये चपटी यानी कि फ्लैट बोन के अंतर्गत आती हैं, फ्लैट बोन के अंतर्गत आती हैं। जैसे कि लॉन्ग बोन के अंतर्गत आपका लीवर का काम करता है लंबी अस्थियां, और हाथों पैरों जैसे humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula आदि में पाया जाता है। इन लंबी अस्थियों के बीच में एक खोखला भाग होता है जिसे हम हैवर्सियन नाल कहते हैं, जिसके बीच में अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो होता है, जिससे रक्त का निर्माण होता है। और ये खोखली होती हैं, अधिक बोझ उठा एवं हल्की होती है, उठा सकती हैं। दूसरा होता है शार्ट बोन, जिसमें कला, कलाई यानी टखने, कलाई यानी कार्पस बोन और टखने यानी टार्सस बोन आते हैं इसमें। और तीसरा होता है आपका फ्लैट बोन, जो आपका जहाँ पे सुरक्षा की आवश्यकता होती है, जैसे हमारे कपाल, पसलियाँ, इसके पुलाई फ्लैट बोन के अंतर्गत आएंगे। चौथा होता है इरेगुलर बोन, जो इरेगुलर होती हैं, इसमें चेहरे की कुछ हड्डियाँ और रीढ़ की कुछ हड्डियाँ, रीढ़ की हड्डियाँ आती हैं। पांचवा होता है सीसामॉइड बोन, जिसे हम कंडरा अस्थियाँ भी कहते हैं, क्योंकि ये जोड़ के आसपास कंडरा में विकसित होने वाली होती हैं। इसमें जो है घुटने पर पाई जाने वाली पटेला सबसे बड़ी हड्डी होती है सीसामॉइड बोन के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर फाइव है, गाउटी अर्थराइटिस का कारण है। तो गाउटी अर्थराइटिस का कारण है सीरम यूरिक एसिड का बढ़ना। दोस्तों शरीर में जब यूरिक एसिड बढ़ जाता है तो गाउटी अर्थराइटिस हो जाता है। जोड़ों पर तीव्र दर्द होती है, जैसे घुटने, टखने, कोहनी, अंगूठे, उंगलियों में दर्द होता है। यह अतिरिक्त सीरम यूरिक एसिड दो जगहों से आता है, एक तो शरीर के द्वारा उत्पादित होता है और आहार से किसी भी अतिरिक्त यूरिक एसिड आमतौर पर फिल्टर के माध्यम से गुर्दे द्वारा निकलता है। जैसे कि किसी भी आहार में अगर यूरिक एसिड ज़्यादा है तो आपके शरीर के लिए हानिकारक है। जैसे आपको दाल दाल बनाते हैं तो उस पर जो झाग निकलता है वो चीज़ जो होता है यूरिक एसिड बढ़ाता है, इसलिए दाल को जो है कुछ आधे घंटे या एक घंटे पहले भिगो करके और फिर उसको अच्छे से धो करके जिसमें उसमें जो भी झाग है उसको पूरा निकाल करके तब बनाए तो यूरिक एसिड आपका नहीं बढ़ेगा। ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हिंज ज्वाइंट कब्जे के जोड़ का अच्छा उदाहरण है। तो दोस्तों जानते हैं कि हिंज ज्वाइंट जो है, जिसे हम कब्जा संधि या कोर संधि भी कहते हैं, जो एक तल में गति होता है, एक ही दिशा में, जैसे दरवाज़ा एक दिशा में गति करता है। तो इसके अंतर्गत हमारा नी ज्वाइंट, एल्बो ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़ और जबड़ों का जोड़ आता है। तो यहाँ पे knee joint, elbow joint and finger joint, घुटने का जोड़, कोहनी का जोड़, उंगली का जोड़, ये सभी जो है हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत आएंगे। क्वेश्चन नंबर सात है, हड्डी जाइगोमेटिक किसमें मौजूद होती है? तो दोस्तों हड्डी जाइगोमेटिक जो है वो खोपड़ी में स्थित होती है, स्कल में। मानव खोपड़ी में जाइगोमेटिक हड्डी, जिसे चिकबोन या मलार बोन, एक जोड़ी अनियमित हड्डी होती है। क्योंकि दोस्तों जो चेहरा आता है जाइगोमेटिक, मतलब एक प्रकार से चेहरे में ही है, चिकबोन या मलार बोन भी कहते हैं। और ये जो हमारा चेहरा है, गर्दन है, ये सभी खोपड़ी के अंतर्गत आएगा। आपको पता ही है कि जो खोपड़ी है उसके अंतर्गत जो स्कल है, कपाल है, स्कल के अंतर्गत हमारा क्रेनियल बोन आठ, चेहरा का चौदह, कान का छः और कंठी का हाइड बोन एक, पूरा मिला के उनतीस हड्डियाँ होती हैं। तो ये जो है खोपड़ी के अंतर्गत आएगा आपका, स्कल के अंतर्गत, ठीक है। अगर क्रेनियल क्रेनियल होता तो नहीं होता। तो इसको हम चिकबोन या मलार बोन भी कहते हैं। एक जोड़ी अनियमित हड्डी होती है जो कि मैक्सिला, ऊपरी जबड़ा और टेम्पोरल बोन और स्फिनॉइड बोन और ललाट की हड्डी से जुड़ी रहती है। क्वेश्चन नंबर एट है, रीढ़ की हड्डी में पार्श्व विचलन को किसके माध्यम से मापा जाता है? Lateral deviation of spine is measured through. दोस्तों लेटरल डिविएशन ऑफ स्पाइन या रीढ़ की हड्डी के पार्श्व विचलन को हम स्कोलियोसिस कहते हैं। इसको मापा जाता है स्कोलियोमीटर से। किससे मापा जाता है? स्कोलियोमीटर से। यानी कि रीढ़ की हड्डी के पार्श्व विचलन यानी लेटरल डिविएशन ऑफ स्पाइन को स्कोलियोसिस कहा जाता है। इसको स्कोलियोमीटर से मापा जाता है। एक कोरोनल प्लेन में के स्कोलियोसिस के मूल्यांकन के लिए एपिकल वर्टेब्रल लेटरल डिविएशन का अक्सर इस्तेमाल किया जाता है। इसमें क्या होता है कि हिप दूसरे तरफ और जो है आपका कंधा दूसरे तरफ झुक जाता है, इसलिए इसको पार्श्व विचलन भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, उरोस्थि भाग है, स्टर्नम इज पार्ट ऑफ. आपको पता है उरोस्थि जो है वो आपका वक्ष कशेरुका यानी कि थोरेसिक वर्टिब्रा का भाग है, यानी वक्ष का भाग है, क्योंकि उरोस्थि जो है आपका एक सपाट हड्डी होती है जो वक्ष के पूर्व काल पहलू पर स्थित होती है। वह छाती के मध्य में स्थित, इसका आकार टी है। और जैसे कि इसका उरोस्थि का आकार कैसा होता है आपका इस तरह से देखे होंगे, और इस दोनों तरफ से पसलियाँ बारह बारह जुड़ी रहती हैं। तो ये जो मोटी हड्डी है ये आपका होता है उरोस्थि यानी स्टर्नम, जिसके तीन भाग होते हैं, मैनुब्रियम, ग्लैडियोलस, जीफाइड। जो ऊपर वाला भाग होता है यहाँ से हंसुली यानी कि कलकेनम हड्डी जाकर के कंधे की हड्डी स्केपुला से जुड़ती है, ठीक है, कंधे की हड्डी स्केपुला से जुड़ती है। और और मध्य वाला भाग जो होता है वो ग्लैडियोलस कहलाता है, जिसमें सात जोड़ी पसलियाँ जुड़ी होती हैं। और तीसरा भाग जी फाइड, निचला वाला भाग स्वतंत्र भाग होता है जो उपास्थि का बना होता है। इसके नीचे हमारा लीवर, हमारा आमाशय, पित्ताशय और तिल्ली सुरक्षित रहते हैं। दोस्तों स्टर्नम का जो लंबाई होता है कुल लगभग सत्रह सेंटीमीटर लंबा वयस्कों में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, प्रथम कशेरुका को कहते हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि प्रथम कशेरुका यानी कि जो हमारा मेरुदंड है इसमें कुल तैंतीस हड्डियाँ होती हैं बच्चों में और वयस्क होने पर छब्बीस हो जाती हैं। तो इसको पांच भागों में बांटा गया है, ठीक है, पांच भागों में बांटा गया है। पहला है आपका, पहला है आपका सी यानी कि सर्वाइकल बोन सात होती हैं। और दूसरा आपका होता है थोरेसिक बोन, जो थोरेसिक यानी वक्ष की होती हैं, बारह होती हैं। और तीसरा आपका होता है लंबर रीजन यानी कमर का भाग, जिसमें पाँच होता है। और चौथा आपका होता है सेक्रल, जो पांच होती हैं, बाद में वयस्क होने पर पांचों मिलकर एक हो जाती हैं। और पांचवा होता है आपका कॉक्सीजियल, जो चार होती हैं, चारों मिलकर एक हो जाती हैं, जो अंतिम पूंछ होता है। तो जो गर्दन का हड्डियां होती हैं सर्वाइकल बोन, वो सात होती हैं, जिसमें प्रथम एटलस होता है और दूसरा होता है आपका एक्सिस। तो प्रथम आपका कौन हो जाएगा? एटलस। प्रथम आपका हो जाएगा एटलस, क्योंकि यह कशेरुका जो कशेरुक कशेरुक स्तंभ के ऊपर खोपड़ी का समर्थन करता है, यानी कशेरुका एक शरीर या स्पनस प्रक्रिया नहीं होती है, ये मतलब ये आपका खोपड़ी को साधे रखता है सीधा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर किन में सबसे आम है? तो दोस्तों ये बच्चों में होता है, हड्डियाँ अच्छे से विकसित नहीं हो पाती है, कोमल कोमल होती हैं तो टूटती टूटती नहीं है बल्कि वो मुड़ जाती है।
क्वेश्चन नंबर बारह है, किस प्रकार की मांसपेशी संकुचन में मांसपेशियों की लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होता और कोई जोड़ या अंग गति नहीं होती? Which type of muscles contraction causes no change muscles length, no joint limb movements? तो आपको पता ही है, ये है आपका आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन। आइसोमेट्रिक स्ट्रेंथ को डेवलप करने की तीन विधियां हैं, आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक। आइसोमेट्रिक, आइसो मतलब सेम और मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई। आइसोमेट्रिक की खोज उन्नीस सौ चौवन में हेटिंग और मुलर ने किया था और उन्नीस सौ आइसोटोनिक की खोज, सॉरी दोस्तों, आइसोमेट्रिक की खोज उन्नीस सौ तिरपन में हेटिंगर मुलर ने किया था और आइसोटोनिक की खोज उन्नीस सौ चौवन में ली डोने ने किया और जेम्स पेराइन ने आइसोकाइनेटिक की खोज उन्नीस सौ अड़सठ में किया। जैसे कि आइसोमेट्रिक जो है, आइसो मतलब सेम और मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई, लंबाई में कोई चेंज नहीं होगा, प्रत्यक्ष गति नहीं होता, कार्य होता दिखाई नहीं देता, पेशियां लंबाई सेम होती है, कोई परिवर्तन नहीं होता, स्थिर अवस्था होता है, इसे दीवार को धक्का मारना। एंड आइसोटोनिक में क्या होता है, आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी तनाव बना रहता है, नहीं भी बना रह सकता है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं, बट इसमें पेशियों की लंबाई घटती बढ़ती रहती है। ये दो प्रकार का होता है, कंसेंट्रिक, इसेंट्रिक, यानी जब लंबाई घटेगी तो वहाँ पे कंसेंट्रिक कंट्रक्शन, अब बढ़ेगी तो इसेंट्रिक कंट्रक्शन होगा। ये आइसोटोनिक शक्ति प्राप्त करने की सर्वोत्तम विधि है। इसमें कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, भार प्रशिक्षण, मेडिसिन बॉल थ्रो आदि इसमें आते हैं। ये उपकरणों तथा बिना उपकरणों दोनों के साथ किया जा सकता है। तीसरा होता है आइसोकाइनेटिक, जिसकी खोज उन्नीस सौ अड़सठ में जेम्स पेराइन ने किया था। यह मशीनों की सहायता से अक्सर किया जाता है। ये पानी वाले खेलों में जैसे कि रोइंग, नाव खेलना, तैरना आदि में ज़्यादा प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कील संधि संबंधित है। दोस्तों कील संधि को हम अचल संधि को कील संधि या तंतु संधि कहते हैं। अचल संधि को हम fix joint, fibres joint, synarthrosis joint, immovable joint आदि नामों से जानते हैं। तो इसको हम तंतु संधि या अचल संधि भी कहते हैं, फाइबर्स ज्वाइंट, याद रखिएगा। और कील संधि जो है अचल संधि है, ये अचल संधि के अंतर्गत आपका खोपड़ी का जोड़ जिसे हम सूचर ज्वाइंट कहते हैं। और दूसरा होता है सिंडेमोसिस, लंबे फाइबर तंतु के ज्वाइंट जिसमें anterior tibia fibula joint. And तीसरा होता है गोम्फोसिस, जिसे पेग एंड सॉकेट ज्वाइंट कहते हैं, दांतों का जोड़ होता है इसके अंतर्गत। चौथा होता है सैक्रो इलियक जोड़, जो सैक्रम हड्डी का बाहरी भाग इलियम हड्डी से जुड़ा हुआ कुल्हे में स्थित होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि क्यूबॉइड अस्थि शरीर में कहाँ पाई जाती है?
क्यूबॉइड अस्थि जो है ये आपका पैर में पाई जाती है, जो टखने की टार्सल्स बोन होती है ये होती है क्यूबॉइड। जो हमारे टखने में सात बोन यानी टार्सल्स बोन सात सात होती है, दोनों में चौदह। और इसको याद करने की मैंने ट्रिक आपको बताया हुआ था कि इसमें सातों बोन को याद करने का ट्रिक है सी सी टी एन सी, यानी कि कैल्केनम, क्यूबॉइड, टेलस, नेविकुलर, क्यूनिफॉर्म। इस सात हड्डियाँ होती हैं आपकी टार्सस बोन टखने में। और जो ये क्यूबॉइड बोन होती है एक कैल्केनम तथा सामने के दो मेटाटार्सल से जुड़ी होती हैं। और यह पैर और टखने को जोड़ता है, यह पैर को स्थिरता भी प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सबसे बड़ी सीसोमॉइड अस्थि है, which is the largest sesamoid bone. तो आपको पता है सीसामॉइड बोन को हम कंडरा अस्थियां भी बोलते हैं, जो जोड़ के आसपास कंडरा कंडरा में विकसित होती है। इसमें सबसे बड़ी अस्थि होती है आपका पटेला, जो घुटने पे होती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, मानव खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? तो आपको पता है मानव खोपड़ी यानी स्कल में, स्कल यहाँ पे स्कल बोला है तो स्कल बोलेगा तो पूरा आपका चेहरा, आपका कान और हेड बोन और जो आपका मस्तिष्क के ऊपर जो बोन होती है सभी आ जाएंगे। तो कुल उनतीस होती हैं। आपके क्रेनियल बोन आठ होती हैं और फेशियल चौदह, ईयर में छः और हेड बोन एक, कुल उनतीस होती हैं। तो उनतीस जब नहीं दिया रहेगा तो यहाँ पे बाईस राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, स्कोलियोसिस किससे संबंधित एक आसनीय विकृति है? तो आपको पता है यह रीढ़ की हड्डी जो है दाएं या बाएं तरफ मुड़ जाती है, लेटरल डिवीजन ऑफ स्पाइन हो जाता है, ठीक है, इसको हम स्कोलियोसिस कहते हैं। इस प्रकार की विकृति रीढ़ रीढ़ की हड्डियों में पाई जाती है, दाईं या बाईं ओर मुड़ जाती हैं। ये सेरेब्रल पॉल्सी या मसल्स की डिस्ट्रॉफी जैसी स्थितियों के कारण ज़्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? Which of the smallest bone is human body. तो आपको पता है स्टेपस है, कान में तीन हड्डियां पाई जाती हैं, जिसका ट्रिक है एम आई एस मिस, यानी मेलियस, इनिकस, स्टेपस। और सबसे छोटी हड्डी है आपकी कान की स्टेपस, और सबसे बड़ी हड्डी है, लंबी अस्थि है आपकी जांघ की फीमर, और सबसे मजबूत हड्डी है आपके निचले जबड़े की मैंडिबल हड्डी।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, इनमें से कौन सा शब्द एक प्रकार के भ्रंश को व्याख्यायित नहीं करता है? Which are the following term does not describe type of fracture. तो फ्रैक्चर यानी भ्रंश को कौन कौन, तो ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर होता है, जटिल होता है। जटिल यानी कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर में क्या होता है कि हड्डियाँ टूट करके कोमल अंगों, हृदय, गुर्दे आदि में घुस जाती हैं। सरल अस्थिभंग भी होता है, बट नस में डाला गया ये आपका कोई अस्थिभंग नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर बीस, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन कि वक्ष अस्थि का शरीर रचनात्मक नाम क्या है? तो वक्ष के अस्थि का शरीर एनाटॉमिकल नेम है आपका स्टर्नम, जिसके तीन भाग होते हैं, मैनुब्रियम, ग्लेडियोलस, जीफाइड। ऊपर के भाग से जो आपका हंसुली जुड़ी रहती है, जिसे हम क्लेविकल हड्डी कहते हैं। तो दोस्तों ये था आज के सेशन का बीस क्वेश्चन। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। डेली बेसिस प्रैक्टिस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी कीजिए, जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।